हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है अनुराग शर्मा, myPathshala पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। Delhi subordinate services selection board यानी कि DSSSB में चौदह हजार चौदह सौ निन्यानवे मतलब कि करीब करीब पंद्रह सौ वैकेंसी पर पंद्रह सौ वैकेंसी यहाँ पर आई हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट में, अलग अलग डिपार्टमेंट में सारी की सारी वैकेंसीज हैं। नॉन टेक्निकल की भी हैं, टेक्निकल की भी है, ठीक है। तो आओ देखते हैं अप्लाई करने की जो डेट है यहाँ पर वो है 19 मार्च, मतलब कि 19 मार्च को फॉर्म शुरू हुए, कल शुरू हो चुके थे और 17 अप्रैल तक आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ बहुत सारी अलग अलग पोस्ट पर ये जो है वैकेंसी है और ये सारी पोस्ट यहाँ पर दी गई हैं आपको। जैसे कि देखो यहाँ पर नौ बटा चौबीस, दस बटा चौबीस, करीब करीब यहाँ पर चौसठ पोस्ट आपको देखने को मिल रही है, सिक्सटी फोर के अराउंड। और सभी में क्या क्या वहां पर हमारी देखो, जैसे यहाँ पर सेल्समैन ग्रेड वन है, ठीक है, तो यहाँ पर इसमें वैकेंसी हो गई दस। इस तरह से स्टोर कीपर की छह वैकेंसी, अलग अलग वैकेंसी हैं। जैसे कि सिलेक्शन पोस्ट में थी ना बहुत सारी वैकेंसी, यहाँ पर भी अलग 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 डिपार्टमेंट में अलग अलग वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ये सारी वैकेंसी जो है यहाँ पर दिया गया है कितनी कितनी वैकेंसी है। और नीचे जाओगे नीचे जाओगे तो ये दिया गया है कि ये पोस्ट कोड दिए गए, तो ये पोस्ट कोड बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। देखो अब यहाँ पे पोस्ट कोड दिया नाइन अपॉन ये नाइन बाई ट्वेंटी फोर, तो वेटनरी और लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस पोस्ट में क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है और यहाँ पर क्या आपको एक्सपीरियंस चाहिए नहीं चाहिए। यहाँ पे देखो वन ईयर एक्सपीरियंस यहाँ पर चाहिए। इस तरह से सारी पोस्ट है, तो आप देख सकते हो, ठीक है, कि किस पोस्ट में क्या रिक्वायरमेंट है, आप भर सकते हो या नहीं, आपके लिए है या नहीं। सौ रुपए का फॉर्म है और सौ रुपए का जो ये फॉर्म है वहां पर फीमेल के लिए और एस सी एस टी को वो सौ रुपए भी नहीं देने, उनके लिए नील है। अब मैं जरा बात करता हूं यहाँ पर जल्दी से एग्जाम पैटर्न किस तरह से है। नीचे आएंगे तो आपको पता चलेगा एग्जाम पैटर्न की, यहाँ पर बात करते हैं। और थोड़ा नीचे आना पड़ेगा मुझे, आओ देखो, तो यहां पर आप देखोगे, यहां पर आप देखोगे तो ये जनरल यहां पर लिखा है वन टीयर जनरल, मतलब ये जो सारी पोस्ट है जहां पर जहां पर जनरलाइज्ड है, ठीक है। कुछ तो मैंने बताया टेक्निकल पोस्ट है, उनके लिए अलग एग्जाम पैटर्न है। अब ये जनरल में बात कर रहा है, मतलब जो कि यहाँ पर नॉन टेक वाली है जिनको सारे लोग भरेंगे, तो वहां पर ये दो घंटे का एग्जाम इन सारी पोस्ट के लिए, उसमें क्या क्या पूछा जा रहा है देखो एग्जाम पैटर्न क्या है। जनरल अवेयरनेस आ रही है, रीजनिंग आ रही है, अरिथमेटिक मतलब हमारा मैथ आ रहा है, हिंदी आ रही है और इंग्लिश आ रही है, ठीक है। चालीस नंबर का हर एक सेक्शन, दो सौ नंबर का पेपर यहां पर पूछा जा रहा है। इसी तरह जो दूसरी पोस्ट है उनमें पैंतीस पैंतीस नंबर के सेक्शन है। यहां पर इन इन पोस्ट में क्या है कि इंग्लिश पूछी जा रही है, हिंदी पूछी जा रही है पैंतीस नंबर के लिए, और जीए, और वहां पर इंग्लिश इंग्लिश नहीं थी ना, वहां पर भी इंग्लिश थी, यहाँ पर भी है, लेकिन यहाँ पर क्या है अलग से क्या है फिर इसमें, इसमें कंप्यूटर अलग से, 25 नंबर है कंप्यूटर अलग से है, तो 35 35 नंबर के वो सेक्शन और 25 नंबर कंप्यूटर, ये हो गया। अब हम आते हैं जो टेक्निकल वाली हैं। देखो टेक्निकल वालों के लिए अलग पेपर लिया जाएगा। यहाँ पे जो टेक्निकल वैकेंसी है जिनमें डिग्री डिप्लोमा मांगा है, वहां पर क्या है, जनरल अवेयरनेस है, रीजनिंग है, मैथ है, हिंदी है, इंग्लिश है, ठीक है। 20 नंबर के सारे सेक्शन, 100 नंबर का पेपर। और एक और चीज यहाँ पर ध्यान देने की वो ये है कि जो टेक्निकल वाली हैं इनमें टायर 2 भी है। टेक्निकल वाली में देखो हम नीचे आएंगे तो हम देखेंगे यहाँ पर टेक्निकल वाली जो वैकेंसीज हैं उनमें सिर्फ टीयर 1 नहीं है, टीयर 2 भी यहाँ पे लिया जाएगा। देखो टेक्निकल वाली में टीयर 2 भी है, लिखा है ना साफ साफ। वहां पर general awareness, reasoning, arithmetic aptitude, English और वहां पर हिंदी आ रही है, ठीक है। ये पेपर 2 इसका रहने वाला है। तो आप ये सारी की सारी वैकेंसी देख सकते हो। एग्जाम पैटर्न भी मैंने आपको यहाँ पर ब्रीफ किया, ठीक है। आपको जो आप जो वैकेंसी आप भरने लायक हो, जो आप भर सकते हो, अगर आप वो एक्सपीरियंस फुलफिल कर रहे हो या वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन फुलफिल कर रहे हो, कैसे देखनी वो भी मैंने बता दी। पोस्ट कोड देखो, पोस्ट का नाम भी है, नीचे आओगे तो नोटिफिकेशन में ही सारा कुछ है, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। 1500 के आसपास वैकेंसी है और आप देख सकते हो कि आपके लिए कौन सी वैकेंसी सूटेबल है। 100 रुपए का ये फॉर्म रहने वाला है और मैंने आपको बता दी क्रूशियल डेट भी क्या है। और क्रूशियल डेट जब से आपका वो डिग्री या एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखी जाएगी वो है 17 अप्रैल, वो भी आप नोटिफिकेशन देख सकते हो, 17 अप्रैल को ही देखी जाएगी कि आपकी डिग्री पूरी है, एक्सपीरियंस पूरा है। तो ये थी D S D triple S B के बारे में सारी की सारी जानकारी। और सुबह को 10 बजे हम मैथ की सीरीज कर रहे हैं, मोस्ट रिपीटेड पैटर्न सीरीज, जो कि चाहे आप DSSSB दो या एसएससी का एग्जाम दो, आने वाले सिलेक्शन पोस्ट है ना, और CPO बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। एक कॉन्सेप्ट को एक दिन में हम पकड़ते हैं और सारा का सारा उसको निचोड़ लेते हैं अच्छे से, सारे उस पर देख लेते हैं क्या क्या वेरिएशन एग्जाम में बार बार पूछी जा रही है और जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं वही मैं वहाँ पर आपको कराता हूँ कि आने वाले एग्जाम में उनकी गारंटी है आने की। तो सुबह दस बजे वो सीरीज मेरी लाइव रहती है, सुबह 10 बजे मेरे साथ लाइव रहा करो, बच्चे वहाँ पर बहुत अच्छे से आंसर भी करते हैं, कंपटीशन का माहौल आप सभी को मिलेगा। तो हम मिलेंगे कल सुबह 10 बजे, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, नमस्कार, जय हिंद।